गर्मियों का सीज़न आ चुका है तो चलिए बनाते हैं कच्चे आम से खट्टी मीठी आम पापड़। इसे बनाकर आप साल भर स्टोर भी कर सकते हैं। तो चलिए जल्दी से इस टेस्टी आम पापड़ की रेसिपी को शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ छः कच्चे आम लिए हैं। इसे अच्छी तरह से धो लिया था और चाकू की सहायता से एज को हटा लेंगे और अब इसे प्रेशर कुकर में डालेंगे। साथ ही यहाँ थोड़ा पानी भी डालेंगे। आम को हमें बॉईल करना है और प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद कर इसे मीडियम फ्लेम पर दो सीटी लगा लेंगे। यहाँ आम हमारे बॉईल हो चुके हैं। अभी ये बहुत गर्म है तो इसे हम बाहर निकाल देंगे और ठंडा होने का इंतज़ार करेंगे। यहाँ आम ठंडे हो चुके हैं तो अब चाकू की सहायता से छिलके को हटाकर हमें पल्प को अलग करना है। छिलका आसानी से उतर जाएगा और चम्मच या चाकू की सहायता से सभी पल्प को अच्छी तरह से निकाल लें। छिलकों से भी पल्प को अच्छी तरह से निकाल लें। पल्प को हमें वेस्ट नहीं करना है। पल्प निकाल लेने के बाद इसे मिक्सर ग्राइंडर जार में डालकर इसे हम अच्छी तरह पीस लेंगे। बिना पानी के ही पीसें, ये आसानी से पिस जाएगा। बिल्कुल स्मूथ पेस्ट बनकर हमारा तैयार है। यहाँ पैन गर्म होने रखा है। अब ये पेस्ट हम इस पैन में डाल देंगे और इस तरह से चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर दो से तीन मिनट के लिए इसे पकने दें ताकि एक्स्ट्रा पानी ख़त्म हो जाए। यहाँ मैं आधी कटोरी गुड़ डाल रही हूँ। गुड़ को मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया था। गुड़ का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा नहीं करना है, वरना आम पापड़ सिर्फ मीठी बनेगी। हमें आम पापड़ को खट्टा मीठा बनाना है तो गुड़ का इस्तेमाल उसी हिसाब से करें। शुरू में ही गुड़ बहुत ज़्यादा ना डालें, बाद में आप थोड़ा टेस्ट कर लें। अगर ये ज़्यादा खट्टी लगे तो थोड़ा गुड़ और डाल दें। तीन से चार मिनट पकाने के बाद गुड़ हमारा अच्छी तरह मेल्ट हो चुका है। तो अब इसमें थोड़े फ्लेवर डालने के लिए मसाला डालेंगे। तो यहाँ मैं एक चम्मच सौंफ डाल रही हूँ। सौंफ आप ज़रूर डालें, इससे आम पापड़ बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं। और एक चौथाई चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। मिर्च का इस्तेमाल थोड़ा कम ही करें, बहुत ज़्यादा तीखी आम पापड़ अच्छी नहीं लगेगी। एक चौथाई चम्मच गर्म मसाला डालेंगे, साथ ही एक चौथाई चम्मच चाट मसाला भी डालेंगे। और कोई मसाला डालने की ज़रूरत नहीं है। अब इसे हमें पंद्रह से बीस मिनट के लिए चलाते हुए अच्छी तरह पकाना है। इसे मीडियम फ्लेम पर ही पकाएं और फ्रेंड्स इसे चलाते रहें, वरना इसके छींटे उड़ने लग जाते हैं। हमें इसे तब तक पकाना है जब तक कि ये गाढ़ा ना हो जाए, साथ ही इसकी क्वांटिटी आधी ना हो जाए। तो बस चलाते हुए इसे पकाते रहें। हमें इसे तेज़ आंच पर नहीं पकाना है, वरना ये जल सकती है। तो ध्यान रहे, मीडियम आंच पर चलाते हुए पकाते रहें। अभी ये बहुत ज़्यादा पतला है, ये चम्मच से आसानी से गिर जा रहा है।
तो इसे हमें गाढ़ा करना है। करीब पंद्रह मिनट पकाने के बाद ये गाढ़ा हो चुका है, कलर भी डार्क हो गया है। मैंने यहाँ गुड़ का इस्तेमाल किया है, इसलिए ये डार्क ब्राउन है। अगर आप चीनी का इस्तेमाल करेंगे तो ये थोड़े लाइट कलर में बनेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इसकी कंसिस्टेंसी इस तरह से होनी चाहिए, चम्मच से आसानी से ना गिरे। तो अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और कोई बड़ी थाली या प्लेट लेकर उसमें थोड़ा तेल डालकर इसकी अच्छी तरह से ऑयलिंग कर लेंगे ताकि आम पापड़ हमारे सूखने के बाद आसानी से निकल जाए। प्लेट की ऑयलिंग पहले ही कर कर रख लें और ये गर्मा गर्म आम पापड़ का मिक्सचर इस प्लेट में डाल देंगे। सारे मिक्सचर को एक बार में ना डालें क्योंकि आम पापड़ को हमें बहुत ज़्यादा मोटा नहीं करना है। और चम्मच की सहायता से इसे अच्छी तरह से फैला लें। अगर आम पापड़ को ज़्यादा मोटा बनाया जाए तो फिर इसे सूखने में ज़्यादा समय लगेगा। और बचा हुआ मिक्सचर भी दूसरे थाली या प्लेट में डालकर इसे अच्छी तरह फैला लेंगे। यहाँ मैंने इतने से मिक्सचर में दो प्लेट आम पापड़ के तैयार कर लिए हैं और इस आम पापड़ को एक दिन मैंने धूप में अच्छी तरह सुखा लिया है। अगर पंखे के नीचे सुखा रहे हैं तो फिर दो दिन इसे सूखने दें और चाकू की सहायता से किनारों को इस तरह से निकाल लें। आम पापड़ आसानी से निकल जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, तो अब चाकू की सहायता से ही आम पापड़ को अपने हिसाब से कट कर लें। तो बहुत ही टेस्टी आम पापड़ बनकर हमारा तैयार है। अब इस तरह से आम पापड़ को निकाल कर आप रोल कर कर भी रख सकते हैं या फिर इसी तरह से एक बर्तन में रख लें। ध्यान रहे, जिस किसी भी बर्तन का इस्तेमाल करें वो अच्छी तरह से सूखा होना चाहिए। तो आप इस आम पापड़ को साल भर स्टोर कर कर भी रख सकते हैं। और अगर रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। Thank you for watching.